नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चनल स्टाडी टूडे विद विपलप में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को 50 VBI अबजक्टिव बताऊंगा 50 VBI अबजक्टिव बताऊंगा वही सारे के सारे क्वेश्चन्स एक्जाम के लिए मोस्ट इंपोडेंट है बहुत सारी स्टूडेंट्स का डिमांड था इसलिए मैं आप लोगों के लिए सोस्याल साइन्स से 50 VBI अबजक्टिव लेके आया हूँ यह सारे के सारे क्वेश्चन्स एक्जाम के लिए मोस्ट इंपोडेंट है फाइनल एक्जाम में पूछे जाने वाले हैं इसलिए वीडियो को लाइक तक देखेगा वीडियो को लाइक कीजेगा अपने दोस्तों में सेर कीजेगा सिपाही विद्रोह का नित्री तो किसने क्या था आपको याद रखना है रानी लक्ष्मी भाई नेक्स्ट है 1857 इसवी के विद्रोह के समाए भारत का गवर्नर जनरल कोन था आपको याद रखना है लौड केनिंग आपको याद रखना है नेक्स्ट है आपके समने कानपूर में 1857 के बिद्रोह की अगवाई किसने की थी नाना सहाव ने यह आपको याद रखना है नाना सहाव नेक्स्ट है तातिया तोपे सनापती थी किसके सनापती थी नाना सहाव की ठीक है तातिया तोपे जो है नाना सहाव के सनापती थी आपको याद रखना है नाना सहाव कोन है कानपूर में 1857 के बिद्रोह के अगवाई जो है नाना सहाव नहीं की थी ठीक है यह आपको याद र क्लियर है नाना साहब यह आपको याद रखना है नेक्स्ट है आपके सामने है क्वेश्चन नम्वर सिक्स बहदूर साहा जफर ने किसके सायोग से बिद्रोह का नेत्रित किया बहदूर साहा जफर ने किसके सायोग से बिद्रोह का नेत्रित किया बक्त खां ठीक है बक्त खां के थे जारखंड के पलामू से थे ठीक है पलामू निलंबर और पितंबर कहा के महान स्वतंतरता सनानी थे आपको याद रखने पलामू नेक्स्ट है आपके सामने ठाकूर विसोनात सहादेब को कभ फांसी दी गई आपको डेट याद रखना है 16 अपरेल 187 ठीक है हजारीबाग चावनी में बिद्रोह कब भूआ था यह आपको याद रखना है 30 जुलाई 5857 को हुआ था जारखंड में सिपाही बिद्रोह की सुरुवात का भूई जारखंड में सिपाही बिद्रोह की सुरुवात का भूई most important है 12 जून 1857 यह आपको याद रखना है 12 जून 1857 को अपसन नमबर 3 आपका यहाँ पर right answer हो जाएगा नेक्स कोशन देखिए चलि नेक्स आपके सामने Asiatic Society और Bengal का गठन किसने क्या था Asiatic Society और Bengal का गठन किसने क्या था William Jones ने यह आपको याद रखना है William Jones अगर आप लोग इस वीडियो को ज्यादा सा ज़्यादा लाइक करते हो अपने दोस्तों में यहार करते हो नेक्ट आपके सामने कि रांची जिलाइ स्कूल की स्थापना किस ने की थी जे आर ओसले ने ये आपको याद रखना है जे आर ओसले नेक्ट आपके सामने है रांची जिलाइ स्कूल की स्थापना कब हुई थी ये आपको याद रखना है 1839 ठीक 1849 इस भी में जो है रांची जिलाई स्कूल किस्तापना की गई थी, किसके दोरा की गई थी, J.R. ओसले के दोरा की गई थी, ये आपको याद रखना है, नेक्स्ट आपके सामनेgate निम्न मैसे, निम्न मैसे, कोन संस्क्रीट और फारसी, रचनाओं का अंगरेजी में अनुबाद कर रहे थे, नेमनों में कौन, संस्क्रीद और फारसी रचनाओं का अंग्रेजी में अनुबात कर रहे थे यहाँ पर चार अपसन दिया हुआ है हेनरी टॉमस कोलब्रूक, जैम्स मिल, रिचर्ड थॉमस, जैन पार्किन्स तो इनमें से राइट अंसर हो जाएगा आपका अपसन नमबर एक हेनरी टॉमस कोलब्रूक, ठीक है यह आपको याद रखना है नाम थोड़ा हाड है, आपको याद रखना है हेनरी टॉमस कोलब्रूक, ठीक है यह आपका राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट आप के सामने 1791 में ब्रिटीज जोनाथन डंकन द्वारा हिंदू कॉलेज कहां स्थापित क्या गया था लखनों के अंदर या कलकत्ता के अंदर या दिल्ली के अंदर या बनारस इन्वेस्टर राइट हो जगा आपका बनारस के अंदर ठीक है बनारस यह आपको य दर्शा किस था अपना किसने की ठीक है आपको याद रखना है वारेन हैस्टिंग्स ठीक है यह आपको याद रखना है वारेन हैस्टिंग्स नेक्स्ट आपके सामने SPG मिशन द्वारा Blind School Cup खोला गया SPG मिशन द्वारा Blind School Cup खोला गया आपको याद रखना है 895 895 SV में Option नमबर 1 सही होगा Next है आपके सामने Open Basic Open Basic सीक्षा ने भारतियों को मश्तिस्क में हिंता का बोद पैदा कर दिया यहाँ कथन है दैनंत सरसोती का या महतमागंदी या दादा भाई नोरोजी या लाला लाचपतरा है तो इन में से राइट अंसर हो जाएगा महतमागंदी का ठीक है इहाँ कथन जो है महत्मा गंधी कह था अपसट नमबर 2 सही होगा Next Room कोन भारत को असभ्य देश मनता है इन्जेंस से राइट अन्सर हो जाएगा थामस वेविंग्टन मैकाले थामस वेविंग्टन मैकाले जो है अपका राइट अन्सर हो जाएगा नमबर दू, नेक्स्ट आपके सामने है, संत कोलंबा कॉलेज की स्थापना किसके दौरा की गई थी, संत कोलंबा कॉलेज की स्थापना किसके दौरा की गई थी, डल्वीन, डवलीन मिसन, डवलीन मिसन के दौरा, डवलीन मिसन यह आपको याद रखना है, संत कोलंबा किसके दोरा की गई थी Dublin Mission इस वीडियो के description में बहुत सरे इसी वीडियो के लिंक दिया हुआ है आप चाहें तो एक के करके देख सकते हैं ठीक है नेक्ट आपके सामने देखी नेक्ट आपके सामने हिंदू विद्वा पुनर विवाह कानून का परित हुआ हिंदू विद्वा पुनर विवाह कानून का परित हुआ आपको याद रखना है अठारो सो चप्पन इस वी को ठीक है हिंदू विद्वा पुनर विवाह कानून का परित हुआ अठारो सो चप्पन को नेक्ट आप के सामने है स्वामी दयानंद सरस्थी की स्थापना की ती आरिया समाज की ती यह आपको याद रखना है आरिया समाज मोस्ट इंपोर्टेंट है सती प्रथा को दूर करने का सरय किन है मिला था लॉर्ड बिलियाम बैंटिक को नेक्ट आपके समने है किस भारतिय समाज सुधारक के प्रया से सती प्रथा का अंध क्या गया राजा रामोहन राई ठीक है आपका राई टेंशन हो जाएगा राजा रामोहन राई आपको याद रखना है most important है नेक्स टैप के सामने सती प्रथा पर पहला प्रतिबंद किस राजाने लगाया था आपको याद रखने हर्स बर्धन सती प्रथा का प्रथम प्रमान किस अभिलेक में मिलता है सती प्रथा का प्रथम प्रमान किस अभिलेक में मिलता है एरन ठीक है एरन अपसर नमबर 4 सा योगा एरन ये आपको याद रखना है सारे के सारे कॉस्चेंज एक्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है इसलिए वीडियो को लाइक तक देखिएगा वीडियो को लाइक कीजेगा अपने दोस्तों में सेर कर दीजेगा और इस चानल में जुड़े रहने के लिए इस तरह के वीडियोस पाने के लिए इस चानल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा इस्त्री सिक्चा के लिए कलकत्ता के तरून इस्त्री सभा की स्थापना का भूई 1819 को 1819 इस्वी को अपसन नमर चार सा योगा नेक्ष्ट आपके सामने है भोपाल की भोपाल की बैगमों ने लड़कियों की सिक्चा के लिए विद्दालाई कहां खोली अलीगड के अंदर अपसन नमर एक सही होगा अलीगड यहाँ पर अपसन दिया है यहाँ पर अलीगड भोपाल इलाबाद बनारस तो इनमें से राइ अलीगड मुसलीम विश्ववी दलाई का पुराना नाम था अलीगड मुसलीम विश्ववी दलाई का पुराना नाम क्या था मोहमडन कॉलेज अपसन नमर दो सही होगा मोहमडन कॉलेज नेक्ष्ट आपके समने की प्रतम विश्वध्वर्म सम्मेलन कव हुआ प्रतम विश सुधार अंदोलन के नायक थे दक्षिन में जाती सुधार अंदोलन के नायक थे ईवी रामा स्वामी आपको याद रखना है दक्षिन में जाती सुधार अंदोलन के नायक ईवी रामा स्वामी नायक नायकर प्रसिद थे ईवी रामा स्वामी नायकर प्रसिद थे गुरुदे थिभ गोकले पेरियार तो इनमें से राइट अνसर हो जाएगा प्रसीद्ध liberty पेरियार के नाम से ठीक है पेरियार अपकरky नなたब के सामने आधुनिक भारत का reasoning काहा जाता है विप의कानन को देन विया राजा राम महन राय या नरायन गुरू को देखे, आधुनिक भारत का जनक जो है न राजा राम महन राय को कहा जाता है तो आफसन नंबर 3 आपका यहाँ पर राइट अंसर हो जाएगा Next, आपके सामने Next, आपके सामने कि Company सरकार ने भारत में कुण सा समाच सुधार का कारिया नहीं किया कमपनी सरकार ने कमपनी सरकार ने भारत में कौन सा समाज सुधार का कारिया नहीं किया सती प्रथा को बंद करने का करिया नर्वली को बंद करने का करिया विदवावी बाहा को बढ़ावा देने का करिया या गुलामी बंद करने का कारिया तो अपसन नमबर 4 सही होगा गुलामी बंद करने का कारिया नेक्ट आपके सामने बर्ण व्यवस्ता आधरित्था जन्म पर कर्म पर छेतर पर इन में से कोई नहीं देखे सारे के सारे questions exam के लिए most important है वीडियो के लाइक कीजिएगा आपने दोस्तों में शेर कीजिएगा नेक्ट आपके सामने ब्रह्म समाज के संस्तापक कोन थे राजा राम मोहन राई जो है ब्रह्म समाज के संस्तापक थे नेक्ट आपके सामने जोतिराव फुले ने किस प्रसिद गरंद की रचना की थी गुलाम गिरी यह आपको याद रखना है अप्सन नमबर दो सही होगा नेक्ट आपके सामने कंग्रेश के पहले अध्यक्ष कोन थे बोमेश चंद्रवनर जी नेक्ट लॉड कर्जन ने 16 अक्टूबर 1905 को किस राजय का विवाजन किया अप्सन नमबर एक सही होगा यहाँ पर बंगल हो जाएगा अप्सन में दिया हुए बंगल मदराज मंबई उडिस्ता तो इनवस्तर राइट अंसर हो जाएगा अपका बंगल नेक्ट आपके सामने ब्रेटिस सासन के विरूद राष्ट्रेश्तर पर माहल बनाने है तो कंग्रेश की स्थापना कब की गई 28 दिसमबर 1885 को जो है कंग्रेश की स्थापना की गई थी नेक्ट आपके सामने बंगल विभाजन के समाए वायस राइ था कौन था लाड करजन ठीक है लाड करजन आपको याद रखना है कंग्रेश की स्थापना किस ने की थी और बंठ आपको नाम याद रखना है याँपर लेकिन आपको याद रखना है ए ओ ही नेक्स अपके सामने भारत दुरदसा नाटक के नाटक कर कोन थे भारत दुरदशा नाटक के नाटक कर कुन थे यहांपर दिया हुआormalाए प्रेमचंद, भगवती चरण बर्मा, भारतेंदू हरिस्चंद्र मैथिल शरण गुप्त तो इनमे से राय्ट आंसर हो जाएगा भारत दुरदशा नाटक के नाटक कर जो है भारते इंदू हरिश्चंद्र थी तो अफसा नमबर तीन सही होग है यहां पर चली नेक्ट आपके सामने गांधी जी का आसायोग आंदलन शुरू हुआ था एक अगस्त 1922 को एक अगस्त 1920 यह आपको याद रखना है चोरी चोरा अगनी कांड काव घटित हुआ आपको नया संग्विधन लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को 26 जनवरी 1950 को भारत का नया संग्विधन जो है लागू हुआ था यह आपको याद रखना है नेक्स्ट आपके सामने रॉलेट एक्ट रॉलेट एक्ट कब लागू किया गया रॉलेट एक्ट आपको याद रखना है आट काणून कप टोड़ा गया 12 March 1930 को यह थे 50 बीडियो को कैसा लगा मिन जरूर बता येगा वीडियो को लाइक कीजिएगा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और इस चैनल में जूर रहने के लिए इस तरह की वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकन को प्रेस करके all पे क्लिक कर देजगा मिलते हैं नेक्स्ट अप्डेट में जाई हिंद जाई भारत